नमस्कार प्यारे साथियों, कैसे हो आप सभी? मैं हूं योगेश और आप सभी देख रहे हैं योगेश लर्निंग एकेडमी का प्यारा सा यूट्यूब चैनल। तो प्यारे साथियों, आज हम बात करने वाले हैं भारतीय इतिहास के अंतर्गत आधुनिक भारत के बारे में और जानने का प्रयास करेंगे कि किस प्रकार से भारत के अंदर विदेशी शक्तियों का आगमन हुआ है और किस किस क्रम में कौन कौन से देश से, किस किस कॉन्टिनेंट से, कौन कौन से देश से कौन कौन से लोग जो हैं भारत के अंदर आए हैं और किस प्रकार से उन्होंने भारत के अंदर अपना स्थापत्य कायम किया है, उनके बारे में जानने का प्रयास करेंगे। और ये बेहतरीन सी शुरुआत हम करने वाले हैं आज इस वीडियो के अंतर्गत। आज प्यारे साथियों हम पढ़ने पढ़ने वाले हैं कि किस प्रकार से भारत के अंदर जो पुर्तगाली थे वो भारत के अंदर पहुंचे और इसी क्रम को हम लगातार आगे बढ़ाते हुए चलेंगे और बेहतरीन सी तैयारी हिस्ट्री की हम कर रहे होंगे। तो प्यारे साथियों, सबसे पहले आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर आधुनिक भारत के अंतर्गत भारत में पुर्तगाली गालियों के आगमन की। तो चलिए देखिए, मैं आपको बता देता हूं, याद भी रखना है अच्छी तरह से कि भारत में जो सबसे पहले लोग आए थे वो थे पुर्तगाली। कौन आए थे? पुर्तगाली, जिनको पोर्टुगीज के नाम से भी जाना जाता है, या फिर ये आए कहां से थे? आप कहेंगे पुर्तगाल से। पुर्तगाल से। ये बात आप अच्छी तरह से याद रखेंगे। इनके आने का क्रम मैं आपको बताने वाला हूं। दूसरे नंबर पर, जो दूसरे नंबर पर आए थे वो थे डच, यानी भारत में पहले पुर्तगाली आए, उसके बाद आए भारत के अंदर डच। और ये डच लोग जो थे वो कहां से आए थे? तो आप कहेंगे ये हॉलैंड से आए थे भाई, हॉलैंड से। कहां से आए थे? हॉलैंड से, या फिर आप इसका दूसरा नाम जानते हो नीदरलैंड। तो ये अच्छी तरह से आपको कंठस्थ है, अच्छी तरह से आपको पता है इस बारे में। अब प्यारे साथियों, तीसरा जो क्रम था वो था अंग्रेजों का, यानी ये जो ब्रिटेन से लोग आए थे अंग्रेज, जो हमारे देश के ऊपर तकरीबन 200 सालों तक राज करके गए हैं, तीसरा नंबर उनका था। यहां पर कहां से थे ये? ब्रिटेन से थे। चौथे नंबर की बात करें तो भारत में आए डेनिस, डेनिस लोग। ये कहां से आए थे? आप कहेंगे ये आए थे डेनमार्क से, डेनमार्क से। पांचवें नंबर की बात करें तो फ्रांसीसी, फ्रांसीसी भारत के अंतर्गत फ्रांस से आए थे, फ्रांस से। क्रम आपको याद रखना है अच्छी तरह से, ये क्रम कई बार जो है आपके एग्जाम में पूछा जाता है। स्वीडिश, ये कहां से आए थे? स्वीडन से आए थे। अब आपके दिमाग में चल रहा होगा कि किस प्रकार से इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो क्या पूछता है क्वेश्चन में? पूछता है भारत में विदेशी शक्तियों के के आगमन का कर्म, आगमन का जो कर्म था इनका वो क्या था, यानी क्रम जो था, सॉरी, क्या था। तो आप कैसे बताओगे? देखिए ये ऐसे करके आपको दे सकता है, जैसे सपोज करें चार ऑप्शन दे दिए कि पहले डच दे दिया, उसके बाद बोल दिया कि डच के बाद आए थे अंग्रेज, अंग्रेज के बाद पुर्तगाली बोल सकता है, और चौथे नंबर पर बोल सकता है फ्रांसीसी। ऐसे करके चार ऑप्शन आपको यहाँ से प्रोवाइड करा दे। तो यदि आपने अच्छी तरह से बेहतरीन तरीके से तैयारी की भी होगी, इस चैनल के थ्रू आपने यहाँ से पढ़ा हुआ होगा, बेहतरीन तरीके से आपने देखा हुआ होगा इन सभी चीज़ों को, तो आप बिल्कुल भी डगमगाएंगे नहीं और आसानी से बता देंगे कि पहले नंबर पर पुर्तगाली आए थे, दूसरे नंबर पर डच आए थे, तीसरे नंबर पर अंग्रेज थे और चौथे नंबर पर आए थे फ्रांसीसी। तो ये क्रम आपको अच्छी तरह से याद रखना है प्यारे साथियों। अब मैं बात करने वाला हूं इस इतिहास की, जिसके बारे में जानने के लिए आप सभी उत्सुक हैं। थोड़ी सी पहले मैं आपको कुछ बातें बता देता हूं। देखिए, अगर हम बात करें, सपोज करें कि ये भारत का एक नक्शा है, हालांकि ये बेहतरीन नहीं होगा, मैं जानता हूं जल्दी में बनाना पड़ रहा है, लेकिन आप लोग समझ सकते हो। सपोज करें ये भारत है अपना, ये भारत हो गया, ऐसे करके आप फिलहाल मान सकते हो कि ये भारत है। सपोज करें तो आपको याद रखना है कि भारत में पहले जो लोग आया करते थे ना, वो कहाँ से आते थे? इस तरफ से, ये ईरान वाले इलाके से ऐसे ऐसे करके इधर से आते थे, और ये पूरा ये पाकिस्तान और जो अफगानिस्तान वाला इलाका था, ये इन सब ने यहाँ पर कब्जा किया हुआ था, यानी यहाँ पर ये सभी जो है वो आक्रमण बार बार करते रहते थे। इतनी बातें आपने प्राचीन इतिहास के अंदर भी जानने का प्रयास किया है, वो आप अच्छी तरह से जानते हो उस इतिहास को। लेकिन इसी के पास इस तरफ यहाँ पर थोड़ी दूरी पर यहाँ था आपका अफ्रीका कॉन्टिनेंट, और इसके ठीक ऊपर है आपका कौन सा कॉन्टिनेंट, आप कहेंगे यहाँ पर यूरोप है। यूरोप आप जानते हो एशिया और यूरोप जो है वो सेम प्लेट पर है, यानी एक ही प्लेट पर स्थित है। तो जो यूरोप है, यूरोप से आने वाले लोग जब कभी भी भारत की तरफ को स्थल मार्ग से आते थे तो उनको रास्ते में ही यहाँ पर इन ईरानियों के द्वारा, इन यूनानों के द्वारा, यूनानियों के द्वारा लूट लिया जाता था, और ऐसी स्थिति में भारत तक वो सही सलामत पहुंच ही नहीं पाते थे। तो भारत में आने का सपना उनका सपना ही रह जाता था। ऐसी स्थिति में उन्होंने अफ्रीका कॉन्टिनेंटल को पार करके, अफ्रीका कॉन्टिनेंट को पार करके भारत में आने का प्रयास किया। तो जो अफ्रीका था ना, अफ्रीका का सबसे लास्ट या बिंदु था जो था हमारे पास, उसका नाम था, वो जो शहर था उसको बोलते थे केप टाउन, या फिर उसको कहा जाता था Cape of Good Hope, Cape of Good Hope. यहां पर इसकी खोज की गई सबसे पहले, और फिर उसके बाद उसी रास्ते से भारत में केरल की साइड से आना हुआ इन यूरोपियों का। तो अब मैं आपको इस बारे में भी बताने वाला हूं क्या क्या, किस किस तरीके से आपको इस हिस्ट्री को जानने का प्रयास करना है, किस किस तरह से आपको इस हिस्ट्री को पढ़ना है। तो चलिए मैं यहाँ पर नोट्स भी बनाता चलूंगा बेहतरीन से, और आप सभी जो है उनका अच्छी तरह से अनुसरण करेंगे, अच्छी तरह से उन नोट्स को पक्के करके आप सभी भी उनसे पढ़ सकते हैं, बेहतरीन तरीके से तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे कि चौदह सौ बानवे में यूएसए के समुद्री मार्ग, की खोज की थी। किसने की थी? आप कहेंगे कोलंबस ने। ये हर बच्चे बच्चे को पता होगा, कोलंबस ने सबसे पहले जो है वो खोज करी थी। और ये कहाँ का रहने वाला था? आप कहेंगे स्पेन का। इतनी बातें सभी बच्चे को पता है अच्छी तरह से और वो अच्छी तरह से जानता भी है। अब हम बात करेंगे जो पुर्तगाली थे, पुर्तगाली, लेकिन इसने कहाँ की करी थी? आप याद रखोगे ये यूएसए की खोज कर बैठा था, यानी अमेरिका जब पहुंचा था। लेकिन हम बात करेंगे भारत की, तो पुर्तगाली याद रखेंगे सबसे पहले राजकुमार हेनरी अपना पूरा जीवन, अपना पूरा जीवन भारत मार्ग के लिए, के लिए ही सोचता रहा। यानी वो चाहता था भारत का रास्ता खोजना, लेकिन उसने प्रयास नहीं किए, सिर्फ सोचता ही रहा। और आप जानते हो सोचने से हमारी इच्छाओं की पूर्ता नहीं, पूर्ति नहीं होती है। सोचने से हम अपने लक्ष्यों को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। लक्ष्यों को प्राप्ति करने के लिए हमको मार्ग पर चलना होता है, यानी हमें घर से निकलना होता है। तो वो सिर्फ सोचता रहा, इसलिए ढूंढ नहीं पाया। लेकिन आपको याद रखना है चौदह सौ सतासी में, चौदह सौ सतासी में बार्थोलामियो, बार्थोलामियो डिजाज, डियाज, बार्थोलामियो डिजाज, ये आपको नाम याद रखना है। इसने खोज कर दी केप ऑफ गुड होप की, केप ऑफ गुड होप की। मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है, आपको अच्छी तरह से याद रखना है कि केप ऑफ गुड होप की खोज किसने करी थी। मैंने आपको बताया था दक्षिण अफ्रीका, या फिर आप कह सकते हो अफ्रीका का सबसे आखिरतम जो किनारा था उसको कहा जाता था केप ऑफ गुड होप। इसकी खोज किसने करी? यहीं से होकर के भारत में आना आया जा सकता था पानी के रास्ते। तो आपको याद रखना इसकी खोज करी थी चौदह सतासी ईस्वी में बार्थोलोम्यो डिजाज ने। अब प्यारे साथियों आपको याद रखना है सत्रह मई चौदह सौ अट्ठानवे ये वो दिन है जिस दिन इन यूरोपियों में अर्थात पुर्तगालियों के द्वारा, यानी Vasco da Gama, Vasco Vasco da Gama वो इसी रास्ते के जरिए केप ऑफ गुड होप के जरिए कहां पहुंचा? आप कहोगे भारत में पहुंचा था। कहां पहुंचा था? भारत पहुंचा, भारत। अब जब ये भारत पहुंचा तो भारत के किस स्थान पर सबसे पहले पहुंचा? आप कहेंगे ये पहुंचा था कालीकट में। कहां पर पहुंचा था? कालीकट। कहां है ये जगह? आप कहोगे केरल में है, केरल में। तो ये केरल में पहुंचता है यहां से। और प्यारे साथियों आपको याद रखना है इसकी यहां पर जो है वो खातिरदारी या फिर आप कह सकते हो स्वागत किया गया हिंदू शासक जैमोरिन के द्वारा। जैमोरिन ने, हिंदू शासक जैमोरिन ने इसका यहां पर क्या किया? भव्य स्वागत किया। प्यारे साथियों ये भी आप अच्छी तरह से बात को नोट कर लीजिए, अच्छी तरह से समझ लीजिए। अब इसके अलावा आपको याद रखना है कि इसका उद्देश्य क्या था। उद्देश्य पूछ लिया जाता है कई बार एग्जाम में, पूछता है कि इसका उद्देश्य क्या था। तो उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव, किसका ऑब्जेक्टिव? वास्को डी गामा का। आखिर वास्को डी गामा भारत आया क्यों था? तो उसके दो कारण थे। नंबर एक था व्यापार यानी बिजनेस, प्लस ये करना चाहता था यहां पर ईसाइयत का प्रचार, ईसाइयत का प्रचार प्यारे साथियों। इसके अलावा आपको याद रखना है कि जो वास्को डी गामा है भारत में तीन बार आया। वास्को डी गामा भारत में तीन बार आया, तीन बार। कब कब आया? एक तो आप याद रखेंगे चौदह सौ अट्ठानवे, पंद्रह सौ दो यानी चार साल के बाद दोबारा आया था, और फिर पंद्रह सौ चौबीस, और पंद्रह सौ चौबीस में इसकी भारत में क्या हो गई थी? मृत्यु। ये भी आप याद रखेंगे, यहीं पर इसकी मृत्यु हो जाती है प्यारे साथियों। अब इसके अलावा आपको याद रखना है इसके बाद, अब ये जो है इसके बाद पंद्रह सौ तीन में, ये इंपॉर्टेंट बात आपको याद रखनी है, पंद्रह सौ तीन में पुर्तगालियों ने, पुर्तगालियों ने कहां पर, आप कहोगे कोचीन में, कोचीन में पहली व्यापारिक कोठी, जिसको हम कंपनी कह सकते हैं, कंपनी खोली। तो कभी पूछ लिया जाए इनकी पहली कंपनी जो है वो कहां पर खोली गई थी, तो आप बताओगे ये कोचीन में खोली गई थी। कोचीन कहां पड़ता है आपका? केरल में, यानी केरल में। अच्छी तरह से याद रखना, पंद्रह सौ तीन में जो है यूरोपियन यानी ये जो पुर्तगाली है भारत के अंदर पहली अपनी कंपनी खोलते हैं। और जबकि पंद्रह सौ पाँच में आपको याद रखना है, पंद्रह सौ पाँच में पहला गवर्नर, पहला पुर्तगाली गवर्नर कौन बनता है? कौन बनता है? तो आप कहेंगे ये बनता है Francis, Francis de Almeida. Most important नाम है। पहला ये गवर्नर बनता है भारत के अंदर जिसका नाम है फ्रांसिस डी अल्मीडा, और ये पुर्तगाल से है पंद्रह सौ पाँच में। कब तक रहता है? पंद्रह सौ पाँच से लेकर के पंद्रह सौ नौ तक। पंद्रह सौ पाँच से पंद्रह सौ नौ तक ये भारत में रहता है गवर्नर। चलिए, इसने एक नीति अपनाई थी जिसे कहा जाता था शांत जल की नीति, शांत जल की नीति, या फिर इसी को कहा जाता है, दूसरा नाम है इसका ब्लू वाटर पॉलिसी। तो कई बार एग्जाम में ये पॉलिसी पूछ ली जाती है किसके द्वारा ये जो है वो अपनाई गई थी, तो आप बताएंगे फ्रांसिस डी अल्मीडा के द्वारा। ये कौन था? भारत का पहला गवर्नर बना था जो कि विदेशी गवर्नर था, अर्थात भारत के अंदर ये जो है वो पहला विदेशी गवर्नर पुर्तगाल से बना था। तो उम्मीद करता हूँ इतनी बात आपके समझ में आई होगी। अब आपके मन में आएगा ये क्वेश्चन कि शांत जल की नीति क्या है या फिर ब्लू वाटर पॉलिसी क्या है। तो आपको प्यारे साथियों याद रखना है कि जो शांत जल की नीति है इसका अर्थ साफ साफ क्या होता है। इसका अर्थ होता है कि असल में ये जो फ्रांसिस डी अल्मीडा था, इसका ये कहना था कि जो आपका भारत है, भारत के आसपास जो भी, जैसे नीचे की साइड में तो हिंद महासागर आ जाता है और साइड में आपका अरब सागर है, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी, यानी इन इलाकों पर यदि कोई भी बिजनेस करना चाहता है, यानी कोई भी व्यापार करने के लिए भारत में आना चाहता है, तो उसे, उस विदेशी को या फिर वो जो भी हो, उसे एक टैक्स देना होगा। और वो टैक्स कौन लेगा, तो ये फ्रांसिस डी अल्मीडा लेगा, यानी गवर्नर लेगा। तो ऐसी नीति अपनाई गई थी, इसी नीति को कहा गया है ब्लू वाटर पॉलिसी या फिर शांत जल की नीति। तो उम्मीद कर रहा हूँ ये बातें आपके अवश्य समझ में आई होंगी। अब मैं इसके बाद आगे बढ़ता हूँ और आगे की बातें आपको बताने का प्रयास करूंगा। आप सभी बेहतरीन तरीके से तैयारी करते रहिए और जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ अगर वीडियो आपको अच्छी लग रही है, पसंद आ रही है, तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिए। और साथ साथ अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी अवश्य कर लीजिए। इसके अलावा प्यारे साथियों, आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जहाँ पर भी जिस सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप लोग इस वीडियो को शेयर कर सकते हो, वो शेयर करने का प्रयास भी आप अवश्य कीजिए प्यारे साथियों। अब हम इसके बाद आगे की बात करते हैं और आगे की बात क्या है ये भी जानने का प्रयास करेंगे। देखिए, आपको प्यारे साथियों याद रखना है कि कभी भी पूछ लिया जाए पुर्तगालियों के द्वारा दूसरी जो कोठी थी, दूसरी दूसरी कोठी कह लीजिए या दूसरी कंपनी कह लीजिए, दूसरी कंपनी कहां पर स्थापित की, तो आप कहेंगे ये की थी इन्होंने कन्नूर में, कन्नूर में। और ये कन्नूर भी कहां पड़ता है आपका, केरल में है, केरल में। तो कन्नूर में इन्होंने दूसरी कोठी लगाई, याद रखेंगे। और इससे पहले इन्होंने एक काम किया था असल में गोवा की साइड में, या फिर ये कह लीजिए गुजरात में, कहां पर, गुजरात में शासक था उस टाइम पर कौन, महमूद, महमूद बेगड़ा, महमूद बेगड़ा। ये जो महमूद बेगड़ा है ना, इस महमूद बेगड़ा ने इस ब्लू पॉलिसी या ब्लू वाटर पॉलिसी का किया था विरोध, या फिर यूं कह लीजिए कि ये जो शांत जल की नीति है इसका विरोध किया था। महमूद बेगड़ा का ये कहना था कि आखिर जब ये राज्य भारत का है, यहाँ भारत के शासकों का राज्य है, तो फिर तुम यहाँ पर टैक्स कैसे ले सकते हो। इसका जब विरोध किया तो यहाँ पर युद्ध होता है किस किस के बीच में, आप कहेंगे ये हुआ था फ्रांसिस डी अल्मीडा और महमूद बेगड़ा के बीच में। और यहाँ पर महमूद बेगड़ा को हार का सामना करना पड़ा और ये जो था वो हार चुका था। ऐसे में और भी ज़्यादा बुलंद हो गए थे यहाँ पर जो पुर्तगाली थे, उनके जो, आ, उनके जो विचार थे वो और भी ज़्यादा बुलंद हो चुके थे। अब ऐसी स्थिति में प्यारे साथियों, ऐसी स्थिति में 1509 के बाद, 1509 से लेकर के 1515 तक, 1515 तक, यानी इन छह सालों तक दूसरा गवर्नर जो है वो बन जाता है, दूसरा गवर्नर। और दूसरा गवर्नर कौन आया? आप कहेंगे अल्बुकर्क। अल्बुकर्क, ये आपको याद रखना है, अल्बुकर्क जो है वो दूसरा गवर्नर था, सेकंड गवर्नर। ये इसने क्या करा, इसने ये जो शांत जल की नीति थी इसे रद्द कर दिया, शांत जल की नीति को हटाया। और बात क्या याद रखनी है आपको, इसके अलावा आपको याद रखना है कि 1510 में, 1510 में बीजापुर, बीजापुर यहां पर शासक था कौन? यूसुफ आदिल शाह। इसको इसने यहां से हरा दिया और इससे गोवा छीन लिया, से गोवा छीन लिया। ये बात आपको अच्छी तरह से याद रखनी है, अच्छी तरह से नोट कर लेनी है। अब प्यारे साथियों इसके बाद क्या हुआ, आपको यह भी याद रखना है कि पंद्रह सौ उनतीस में नीनो, नीनो दी कुन्हा, नीनो दी कुन्हा ये गवर्नर बनता है भारत का, गवर्नर बना। और इसने क्या काम किया, इसने 1530 में गोवा को राजधानी बना दिया, गोवा को राजधानी बनाया कि जी ठीक है, ये बात समझ में आ गया। इसके अलावा इसने 1535 में दीव पर अधिकार कर लिया। दीव आप जानते हो, दमन और दीव, यस, दीव की बात करें तो इन्होंने 1535 पर दीव पर अधिकार करा, जबकि पंद्रह सौ उनसठ में, पंद्रह सौ उनसठ में दमन पर, दमन क्षेत्र पर भी अधिकार कर लिया। तो ये बातें आपको अच्छी तरह से याद रहनी चाहिए, अच्छी तरह से कंठस्थ रहनी चाहिए प्यारे साथियों। इसके अलावा आपको याद रखना है कि भारत के अंदर आखिर ये जो पुर्तगाली आए, इन्होंने क्या-क्या इनकी देन है, यानी भारत में कौन-कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो पुर्तगालियों की देन है। जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा, आप याद रखेंगे पुर्तगालियों की देन, तो इनकी देन आप याद रखेंगे कौन-कौन सी थी। नंबर एक, भारत के अंदर जो आलू है, आलू प्लस टमाटर की खेती जो है सबसे पहले किन्होंने की, आप कहेंगे यूरोपियन अर्थात पुर्तगालियों ने की है। जबकि इसके बाद दूसरे नंबर पर इन्होंने जो है भारत के अंदर तंबाकू की खेती की, तंबाकू की खेती। यानी भारत में आलू, टमाटर, तंबाकू, अफीम, इन सब चीज़ों की जो खोज की गई थी, ये सभी किन की देन है? तो आप कहेंगे पुर्तगालियों की देन है। इसके अलावा आपको याद रखना है, भारत में प्रिंटिंग प्रेस कौन लेकर आया? प्रिंटिंग प्रेस, तो ये भी भारत के अंदर प्रिंटिंग प्रेस भी कौन लेके आए थे? आप कहोगे पुर्तगाली ही लेकर आए थे। नंबर चार, जहाज निर्माण की जो कला है वो भी भारत में जो है वो किसकी देन है? आप कहोगे पुर्तगालियों की देन है। अब इसके बाद आपको एक बात और याद रखनी है, बड़ी इंपॉर्टेंट है वो बात, और बात कुछ ऐसी है देखिए कि ये जो पुर्तगाली हैं सोलह सौ इकसठ में, सोलह सौ इकसठ में पुर्तगाली राजकुमारी, पुर्तगाली एक राजकुमारी थी जिसका नाम था कैथरीन। नाम क्या था? कैथरीन। आप अच्छी तरह से याद रखेंगे, कहानी की तरह इन चीज़ों को समझते चले। कैथरीन ब्रेगेंजा बोलते थे, कैथरीन ब्रेगेंजा। ये जो कैथरीन ब्रेगेंजा है इसकी शादी की शादी किससे हो जाती है? आप कहेंगे ब्रिटिश राजकुमार, ब्रिटिश राजकुमार चार्ल्स सेकंड से, चार्ल्स सेकंड से हुई। और आपको ये याद रखना है कि ये पुर्तगाली उस टाइम भारत के अंदर जो है अपना, अपनी ताकत को जो है वो पक्की कर चुके थे, यानी भारत में अच्छी तरह से ये स्थापित हो चुके थे। तो वो जो भारत का मेन एरिया था उस पर उस टाइम पर राज होने लगा था इन पुर्तगालियों का। अब ऐसी स्थिति में जब ये शादी होती है, ये इंटरनेशनल जो शादी थी, आप समझ सकते हो, देखिए पुर्तगाल यानी ये पुर्तगाल से जो लोग आए थे उन्हों उनकी लड़की की शादी ये ब्रिटेन से आए हुए राजकुमार के साथ होती है। तो ऐसी स्थिति में दहेज में ये क्या देते हैं? दहेज में तो दहेज में ये बंबई यानी आज का जो मुंबई है वो दान कर दिया जाता है, बंबई के नाम से उस टाइम जाना जाता था, इसको दान कर देता है किसको? ब्रिटिश राजकुमार चार्ल्स सेकंड को। कौन देते हैं? पुर्तगाली दे देते हैं। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि देश हमारा है और इस देश के अंदर रहते हुए भी हम लोग जो है वो कुछ ना कर सके, और ये लोग यानी जो बाहर से आए हुए लोग थे वो भारत के अंदर इस प्रकार से हावी हो जाते हैं कि वो यहाँ पर शादियाँ करके सीधे राज्यों को ही, सीधे बड़े-बड़े शहरों को ही क्या कर रहे हैं, दहेज में दे रहे हैं। तो उस टाइम पर इतना बड़ा दहेज दिया जाता था, वो भी उनके द्वारा जिनका कोई इस धरती पर अधिकार भी नहीं था। और हम शांत रहे क्योंकि हमारे जो राजा थे वो लगातार सिर्फ अपने क्षेत्र को बचाने में लगे रहे, उन्हें उस टाइम पर देश से कोई पर, परवाह नहीं थी, देश की कोई परवाह नहीं थी, सिर्फ अपने राज्य को बचाने में वो विलीन थे। अगर वो उस टाइम पर एकजुट होकर के देश को बचाना चाहते तो पक्का हमारा देश बच जाता, लेकिन ऐसी उनकी कामना ही नहीं थी, वो सिर्फ अपने अपने क्षेत्र को देख रहे थे। अब प्यारे साथियों आपको याद रखना है, इन्हीं पुर्तगालियों ने सोलह सौ उनसठ में श्रीलंका से श्रीलंका है ना, श्रीलंका, श्रीलंका पर कौन थे? डच कायम हो चुके थे। श्रीलंका से या श्रीलंका को डचों से, डचों से छीन लिया था, छीन, छीन लिया था। और इस प्रकार से जो था ये यहाँ पर कायम हो रहे यहाँ पर ये जो पुर्तगाली थे। गोवा वाला जो इलाका है, गोवा पर पूर्ण रूप से इन्होंने अधिकार रखा। और अभी आप जानते हो भारत के अंदर सबसे पहले आए भी कौन थे? पुर्तगाली थे। और भारत से सबसे लास्ट में भी पुर्तगाली ही गए। यानी भारत का एक राज्य गोवा जो 1961 में, जो 1961 में, जिसको कि 1510 में, 1510 में क्या कर लिया गया था? 1510 में अंग्रेजों ने, सॉरी पुर्तगालियों ने कब्जा कर लिया था और उसको सबसे लास्ट में यानी 1961 में इसको यहां से आजाद कराया गया। तो ये बात आप याद रखेंगे अच्छी तरह से। इस प्रकार से पुर्तगालियों का इतिहास भारत के अंदर रहा है। इससे, इसके बाद प्यारे साथियों नेक्स्ट वीडियो में हम बात कर रहे होंगे कि किस प्रकार से डच भारत के अंदर आए, उन्होंने किस प्रकार से अपनी कंपनियों की स्थापना करी, किस प्रकार से अंग्रेजों ने उन्हें मार भगाया, किस प्रकार से अंग्रेजों का दबदबा यहाँ पर बढ़ा। उससे बढ़ते हुए हम नेक्स्ट वीडियो में चर्चा कर रहे होंगे भारत के गवर्नर और जनरल के बारे में भी। तो प्यारे साथियों आज के लिए इस वीडियो में इतना काफी है। हमने जानने का प्रयास करा किस प्रकार से पुर्तगालियों ने भारत के अंदर जो है अपना, अपनी कंपनियों की स्थापना करी, किस प्रकार से वो यहाँ पर अपना स्थापत्य उन्होंने कायम किया। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो, आप जरूर कमेंट में लिखें। मैं आपके कमेंट का बेसब्री से इंतजार कर रहा हूं। चलिए प्यारे साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।